जब जब कोई राजा डरता है तो वो नया फरमान जारी करता है। कहीं ना कहीं ये सरकार रेवड़ी शब्द के जरिए इस देश की जनता को एक बार फिर जुमला देना चाहती है और हमें गुलाम बनाना चाहती है। हमें पाँच किलो राशन नहीं चाहिए, हमें आप शिक्षा दीजिए, बेहतर शिक्षा दीजिए, बेहतर स्वास्थ्य दीजिए, युवाओं को रोजगार दीजिए। अगर आपको शिक्षित बना देंगी तो हमारे जैसे करोड़ों युवा सड़क पर खड़े होके और सरकार से सवाल पूछेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं ये कलम को छीन के हमारे पैरों में जंजीर बांधना चाहती है। जैसे देश के प्रधानमंत्री रेवड़ी शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, वो असंवैधानिक शब्द नहीं है, असंसदीय शब्द नहीं है। लेकिन अगर देश में अगर हम भ्रष्टाचारियों को भ्रष्टाचारी कहेंगे तो देश के प्रधानमंत्री को मिर्ची लग जाएगी।
SHRAVAN PANDEY, इनको अक्सर आपने देखा होगा, इनकी वीडियो वायरल होती है। ये देश के ऐसे प्रवक्ता समझ लीजिए जो देश में हालात घटते हैं, चाहे वो सीए हो, किसानों का आंदोलन हो, या तमाम ऐसे जो जन विरोधी नीतियां हैं, लगातार सड़कों पर विरोध करते हुए आपको दिखेंगे। लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो इनको अपने टीवी प्रोग्राम में नहीं बुलाता है, क्योंकि जो इनके आ, सवाल होते हैं, जिस तरीके से ये आ, अपनी बात रखते हैं, बीजेपी के बड़े-बड़े प्रवक्ता, बड़े-बड़े प्रवक्ताओं को ये पछाड़ देते हैं। तो हमारे साथ SHRAVAN PANDEY हैं, उन्हीं से बात करेंगे। क्या लगता है, अब तो MODI जी ने बोल दिया है कि फ्री की रेवड़ी कल्चर में मत पड़िए।
देखिए, मैं कहता हूं प्रधानमंत्री जी MODI जी से पूछना चाहता हूं, क्या ये असंवैधानिक शब्द है कि नहीं है? क्योंकि आज आपने देखा होगा जिस तरह से संसद भवन में जिस तरह से शब्दों पे लगाम लगाई जाती है, क्या वाकई में इस देश के लोकतंत्र को बचाने की बात है? जो सरकार इस देश के लोकतंत्र के नाम पे कहती थी लोकतंत्र बचाने के लिए आई थी सरकार, लेकिन आज लोकतंत्र पे वही तानाशाही इस सरकार ने इस क्रूरता से उस लोकतंत्र का खात्मा करने का काम किया। मैं कहता हूं आप दूसरे शब्दों, आप देश के किसानों के लिए आपने आंदोलन जीवी का शब्द प्रयोग किया, तब आपको वो असंवैधानिक शब्द नहीं लगा, लेकिन आज शायद ये सरकार डरी हुई है। जब जब कोई राजा डरता है तो वो नया फरमान जारी करता है। कहीं ना कहीं ये सरकार रेवड़ी शब्द के जरिए इस देश की जनता को एक बार फिर जुमला देना चाहती है। मैं कहता हूं हमेशा प्रधानमंत्री को जुमला जी भी कहा जाएगा। आखिर आप बताइए क्यों ना कहा जाए? जो प्रधानमंत्री दो करोड़ युवाओं को रोजगार देने की बात कहा था, वो प्रधानमंत्री के शासनकाल में आज सबसे ज्यादा सीएमआई की रिपोर्ट उठाइए, सबसे ज्यादा बेरोजगारी दर है। अब आप बताइए, तानाशाह को तानाशाह नहीं कहेंगे? आपने खरीद फरोख्त करके महाराष्ट्र की और मध्य प्रदेश की सरकार आपने पलटने का काम किया, तो आपका तानाशाह नहीं क्या शहंशाह कहा जाएगा? अगर आपकी ही सरकार में मंत्री अगर भ्रष्टाचार करेंगे, एडीआर की रिपोर्ट उठा के देखिए सबसे ज्यादा भ्रष्टाचारी बैठे हुए हैं, तो आपको भ्रष्टाचार नहीं क्या शिष्टाचार कहेंगे? ये कहीं ना कहीं सरकार इस देश के लोकतंत्र पे एकदम चंगुल में फंसा के और इस देश की जनता को कंगाल बनाना चाहती है। लेकिन मैं कहता हूं देश के युवाओं से जुल्मी कब तक जुल्म करेगा सत्ता के गलियारों से, जर्रा जर्रा गूंज उठेगा इंकलाब के नारों से। हम इंकलाबी लोग हैं, आजाद भगत सिंह के वंशज हैं। बहरों को जगाने के लिए धमाके की जरूरत होती है। हम अपनी आवाज से इस देश में लोगों को जगा रहे हैं और आने वाला समय जिस तरह से जेपी आंदोलन हुआ था देश में, उसी तरह से इस देश में आंदोलन होगा और इस सत्ता की कुर्सी को हिलाने का काम किया जाएगा।
अब क्या लगता है MODI जी इतना बड़ा संसद बनवा रहे हैं करोड़ों रुपए खर्च करके, और उसके ऊपर जो अशोक स्तंभ है शेर खूंखार भी लगाया है ताकि लोगों में एक संदेश जाए कि हाँ भाई डरिए हमसे।
देखिए, बिल्कुल सही बात है, कहीं ना कहीं एक अशोक स्तंभ सम्राट अशोक के द्वारा बनाया गया था जो सारनाथ में स्थित है। आखिर आप बताइए, अशोक स्तंभ में एक डरावनी तस्वीर दिखाना क्या वाकई में ये राष्ट्रीय चिन्ह के साथ ये न्याय है? राष्ट्रीय प्रतीक को जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने इसको कहीं ना कहीं शर्मसार किया, आप बताइए शेर का जो मुंह है उसको आदमखोर बनाना, आपने देखा होगा, चाहे दिल्ली प्रशासन में आप जाके देखिए, चाहे जो टिकट हैं उसमें शेर के मुंह की बात करिए, कहीं ना कहीं ये सरकार इस देश में हमारे राष्ट्रीय प्रतीक को और कई ऐसे राष्ट्रीय धरोहरों को इन्होंने खत्म करने का काम किया है। क्योंकि आप देखेंगे ये चुनाव जीवी और फीटी जी, फोटो जीवी लोग ना होते तो अनावरण के बाद एक फोटो तस्वीर न खिंचानी होती। हमारे देश के प्रधानमंत्री कोई भी चीज अनावरण करके तो सबसे पहले वहां फोटो खिंचवाएंगे। आपने देखा होगा चक्र छुप रहा है लेकिन MODI जी की फोटो एकदम सीधे कैमरे में आ रही है। क्या वाकई में ये जनता के लिए सरकार है? कहीं ना कहीं ये जनता के लिए सरकार नहीं है, ये कॉरपोरेट तंत्र की सरकार है। अगर कॉरपोरेट की तंत्र की सरकार ना होती तो आज बताइए जो सच के लिए लड़ रहे हैं, जो सच के लिए आवाज उठा रहे हैं, उनको जेल की सलाखों के पीछे डाला जा रहा है। आखिर ये देश में तानाशाही नहीं है। इससे पहले यही हाल जर्मन का हुआ था। अडोल्फ हिटलर की कहानी आपने सुनी होगी। जर्मन का तानाशाह भी चाहता था, वो विश्व विजेता का स्वप्न देखता था। वही हाल हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, ये विश्व ग्रुप का सपन, स्वप्न देख रहे हैं, लेकिन देश की गरीब जनता कंगाल के मारे कंगाली हालत पे है। आज आपके जाके उठाइए, आज कर्जे में देश कितना डूबा हुआ है, लेकिन प्रधानमंत्री MODI जी को यह ध्यान नहीं आ रहा है। मैं भी एक ऐसे भारत का नागरिक हूं, इसलिए सरकार से सवाल पूछना हमें लाजमी है, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर लोकतंत्र में सवाल नहीं पूछा जाएगा तो लोकतंत्र देश की जनता के ऊपर हावी हो जाएगा। इसलिए हम सवाल पूछते हैं। और आप बताइए, आपने एक बहुत बढ़िया कहा, स्ट्रीम मीडिया हमें जगह नहीं देना चाहती है। मैंने एक कार्यक्रम में अमीश देवगन के कार्यक्रम में गया, मैं यही पूछा, गौरव भाटिया जी से एक सवाल पूछा, मैंने कहा इस देश में हिंदू और मुसलमान के नाम पे आपकी सरकार राजनीति करती है, आप कभी ज्ञानवापी का मुद्दा ले आएंगे, कभी मस्जिद मंदिर का मुद्दा ले आएंगे, क्योंकि आप धर्म के नाम पे ही लड़ाना चाहते हैं। वो बाइट मेरी काट दी गई, वो बाइट न्यूज एटीन से काट दी गई, क्योंकि ये लोग कहीं ना कहीं डरे हुए हैं। ये केवल प्रोपेगेंडा वाली खबर है जो ये चलाते हैं, जो देश की सरकार कहती है, जो सूबे की सरकार कहती है। ये सरकार इस देश की जनता की आवाज़ से डरी हुई है और डरी और सहमी सरकार को हम जैसे देश के युवा ही इसको मुंहतोड़ जवाब देने का काम करेंगे और ईंट से ईंट बजाने का काम करेंगे।
तो जब मुसलमान हिंदुओं का गला काटेगा, उदयपुर हो, अमरावती हो या ऐसे तमाम इंसिडेंट है, तो क्या करेगी भाई? भारत जो है वो हिंदुओं के लिए है।
देखिए, ये भारत धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। मैं कहता हूं गलत को गहन-, गलत कहना लाजमी है, अगर वो चाहे किसी भी समुदाय से आता हो। अपराधी जो होता है वो किसी का धर्म नहीं होता है। अगर मैं ही आज अपराध करता हूं तो मुझे ही जेल की सलाखों के पीछे सत्ता डाले, लेकिन क्या वाकई में वो सरकार एनएसए और यूएपीए उनके ऊपर लगाती है जो कहते हैं मुल्ले काटे जाएंगे, राम राम चिल्लाएंगे? उनके ऊपर क्या यूएपीए लगता है? उनको जेल की सलाखों के पीछे क्या डाला जाता है? ये भी सवाल आता है। कहीं ना कहीं अगर आप सत्ता पक्ष में हैं तो आप कुछ भी भाषा का प्रयोग कर दीजिए। आप जैसे देश के प्रधानमंत्री रेवड़ी शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, वो असंवैधानिक शब्द नहीं है, असंसदीय शब्द नहीं है। लेकिन अगर देश में अगर हम भ्रष्टाचारियों को भ्रष्टाचारी कहेंगे तो देश के प्रधानमंत्री को मिर्ची लग जाएगी। कहीं ना कहीं इस देश में आज युवाओं को बेरोजगार की बात करनी चाहिए। देश में किसान, आप बताइए, यही सरकार किसानों को दो गुनी आय की बात करती थी, आज 2022 में अगर दो गुनी आय नहीं हुई है तो क्या हम देश के प्रधानमंत्री से सवाल नहीं पूछेंगे कि किसानों की दो गुनी आय नहीं हुई तो ये झूठ था, ये जुमला था? तो कहीं ना कहीं जुमला जीवी और आंदोलन जीवी जो ऐसे ऐसे शब्दों पे जो बैन और प्रतिबंध लगाया गया है, ये कहीं ना कहीं देश के लोकतंत्र पे और हमारे जैसे नौजवान करोड़ों देश के युवाओं के ऊपर, हमारे जैसे दादा बाबा बुजुर्गों के ऊपर जिनके हक के लिए हम लड़ते हैं, कहीं ना कहीं उस हक को दबाया जा रहा है। लेकिन हम हक छीनने का काम करेंगे अगर सरकार हमारे हक को लेने का काम करेगी। आप बताइए, इस देश में कलम नहीं सरकारें देना चाहती हैं, अगर आपको शिक्षित बना देंगी तो हमारे जैसे करोड़ों युवा सड़क पर खड़े होके और सरकार से सवाल पूछेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं ये कलम को छीन के हमारे पैरों में जंजीर बांधना चाहती है। उसी जंजीर को हम स्वतंत्र रहना चाहते हैं, क्योंकि अभिव्यक्ति की आज़ादी है। भारत सबसे बड़ा विश्व का लोकतांत्रिक देश है और इस लोकतंत्र में अपनी आवाज़ को उठाना, अपने हक को मांगना कोई गलत नहीं है। अगर भ्रष्टाचारियों को भ्रष्टाचारी नहीं कहेंगे तो कहीं ना कहीं इस देश में कॉरपोरेट की एक ऐसी जमात जो है वो इस देश की सरकार पे कार्य कर रही है और उसके खिलाफ हमें सड़कों पे उतरना होगा। आपने देखा होगा श्रीलंका का हाल, गोटाबाया राजपक्षे को राष्ट्रपति भवन छोड़ के जाना पड़ा।
क्या ऐसी कौन सी परिस्थितियां बनी श्रीलंका के लिए? आज देखिए पूरा देश में आज एक सौ अट्ठावन लाख हजार करोड़ कर्जा है। क्या आने वाले समय में हम वो दयनीय स्थिति देख पाएंगे? क्योंकि सरकार कहीं ना कहीं पाँच किलो राशन दे के और हमें गुलाम बनाना चाहती है। हमें पाँच किलो राशन नहीं चाहिए, हमें आप शिक्षा दीजिए, बेहतर शिक्षा दीजिए, बेहतर स्वास्थ्य दीजिए, युवाओं को रोजगार दीजिए। I have completed M B A with marketing and finance, लेकिन क्या इस देश में नौकरियां हैं? मैं आप जाइए, प्राइवेटाइजेशन की बात किया सरकार ने, प्राइवेटाइजेशन आज कौन सी प्राइवेट नौकरियां हैं? कहीं ना कहीं ये सरकार प्राइवेट करके ये उन उद्योगपतियों के जरिए उनके हाथ में सत्ता देना चाहती है कि आप इस पे कार्य करिए और हम राज करेंगे। आप बताइए, ज्योतिरादित्य सिंधिया का बेटा राजस्थान क्रिकेट बोर्ड का एसोसिएशन का अध्यक्ष बनेगा और एक गरीब किसान का बेटा ठेला खरीद मजदूरी करेगा, उसको हक नहीं है। उसको आप पाँच सौ रुपये दे के और केवल हजार रुपये एक सम्मान निधि के नाम पे, मैं एक किसान का बेटा आता हूं, हमारे गेहूं का मूल्य ग्यारह रुपये होता है, लेकिन वहीं जब अडानी और रिलायंस फ्रेश पे पहुंच जाता है तो दो सौ रुपये का पांच किलो बिकता है। क्या ये देश में गुलामी नहीं है? अगर आप हमें गुलाम बनाएंगे तो हम भगत सिंह बनेंगे और भगत सिंह बनने के लिए देर नहीं लगेगी। आने वाला समय ये बहुत क्रांति का समय है, क्योंकि वक्त और तख्त बदलते समय नहीं लगता। ये देश का युवा इस सरकार की कुर्सी छीनेगा, क्योंकि देश का युवा ही इस सत्ता को, सरकार को सत्ता में लाया था।
बीजेपी के लोग कहते हैं कि अगर आपको शेर पालना है, देश को मजबूत बनाना है, तो ये सब चीज़ें आपको उठानी पड़ेगी। दो सौ रुपये तेल डल-, डलवाना पड़ेगा, हज़ार रुपये प्लस सिलेंडर खरीदना पड़ेगा, क्योंकि हमने शेर को जिताया है।
देखिए, मैं कहता हूं थेर पालो, शेर पालो या थेर पालो या गधा पालो, लेकिन गलत फहमी मत पालो, क्योंकि कुछ लोग गलतफहमी पाले हुए हैं। मैं कहता हूं अमृत काल चल रहा है ना, कुछ लोग कल को कहेंगे कि अमृत, MODI जी पेट्रोल जो दे रहे हैं वो अमृत है, उसको पी के सीधे स्वर्गवास हो जाएंगे। ऐसे अंधभक्तों की बात मत करिए। जो लोग पेट्रोल को अमृत जान रहे हैं उन्हीं लोगों को पेट्रोल महंगा नहीं लग रहा होगा। जो लोग सरसों तेल को अमृत मान रहे हैं उन्हीं लोगों को सरसों तेल नहीं महंगा चल रहा होगा। हमारी माता जी से पूछिए, हमारे बाबा जी से जाके पूछिए, आज चार सौ रुपये तीन सौ रुपये की मजदूरी करते हैं और दो सौ रुपये तीन सौ रुपये सरसों का तेल, आखिर छौंका कल पानी में लगाएंगे। अरे देश के प्रधानमंत्री आप कहते थे मैं गरीब माँ का बेटा हूं, लेकिन आपने गरीबों के हाथ से निवाला छीनने का काम किया। ऐसी क्रूर सरकार को सत्ता से बेदखल किया जाएगा और जब तक इस सरकार को सत्ता से बेदखल नहीं करेंगे ऐसे आवाजें हमारी बुलंद रहेंगी। और इस देश में अब राज चलेगा जनता का, क्योंकि जनता जब जब क्रांति लाती है ऐसे बड़े बड़े सेवन लोक कल्याण मार्ग के सिंहासन हिल जाते हैं और इस सरकार को हिलाने का काम ये देश का नौजवान करेगा। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद।
Thank you SHRAVAN हमसे बात करने के लिए। तो SHRAVAN थे, इनके जो सवाल हैं वो आपको चुभ सकते हैं, खासकर जो सत्ता में बैठी सरकारें हैं उनको चुभ सकते हैं, उनके पास इनके सवालों का जवाब नहीं होगा, इसीलिए इनको टीवी डिबेट में नहीं बुलाया जाता। हम थे इस वक्त जंतर मंतर पर, कैमरा पर्सन धर्मेंद्र के साथ, Janhit Awaz, दिल्ली।